हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Exam Zest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूपी पेट के थ्रू जो आपकी lekhpal की वैकेंसी आई थी उसके शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट का जो रिजल्ट है वो आज आ चुका है और कैसे आपको चेक करना है अपना शॉर्ट लिस्टेड आप हुए हैं या नहीं हुए हैं, क्या कट ऑफ गई है और आप क्या-क्या करने के बाद अपना शॉर्ट लिस्टेड स्टेटस देख सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक आप देखें और वीडियो को देखते ही देखते आप चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस भी ज़रूर कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैं यूपी ट्रिपल एस सी की ऑफिशियल वेबसाइट पर हूं और यहां पर आपको अपना lekhpal का रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपका होगा ग्यारह अंकों का वो डालना है और यहाँ पर आपकी डेट ऑफ बर्थ डालनी है। इस साइट्स का जो लिंक है वो वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डायरेक्ट मिल जाएगा। वहाँ से जैसे ही उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो इस ये पेज आपका ओपन हो जाएगा और फिर आप registration number, date of birth और अपना जेंडर और ये कैप्चा यहाँ पर फिल करने के बाद जैसे ही सी रिजल्ट पे क्लिक करते हैं तो वो आपका स्टेटस बता देगा कि आप शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं या नहीं हुए हैं। मैं भी आपको ये भी दिखाऊंगा कि शॉर्ट लिस्टेड के लिए क्या दिखा रहा है और नॉट शॉर्ट लिस्टेड वाले कैंडिडेट के लिए क्या दिखा रहा है। तो चलिए देखते हैं। जैसे आप इसके अंदर देख सकते हैं ये एक कैंडिडेट का शॉर्ट लिस्टेड स्टेटस है और यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं मेन एग्जामिनेशन स्टेटस के अंदर लिखा हुआ है you are eligible for the main examination under advertisement number ये दिया हुआ है। अगर आप शॉर्ट लिस्टेड कर दिए जाएंगे तो आपको कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलेगा। अगर आप शॉर्ट लिस्टेड नहीं किए जाएंगे तो मैं आपको वो भी बता देता हूँ कि किस तरीके से आपके स्टेटस पे लिखा होगा। अगर आप शॉर्ट लिस्टेड नहीं हुए होंगे तो आपको कुछ इस तरीके का स्टेटस दिखाएगा, main examination status, you are not eligible for the main examination under advertisement. ये तो मैंने आपको दिखा दिया है दोनों ही तरीके, शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट का भी और नॉट शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट का भी जो इंटरफेस है आपका इस तरीके से दिखाई देगा। अगर आप शॉर्ट लिस्टेड हो जाते हैं तो वीडियो में कमेंट करके आप बता सकते हैं कि आप शॉर्ट लिस्टेड हो चुके हैं, क्योंकि आप सभी को पता है कि नौ जून को इसका एग्ज़ाम है और नौ जून में एक या दो दिन के अंदर ही इसका जो है आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करा लिया जाएगा, क्योंकि शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट अभी पता चलेंगे कि कितने गुना कैंडिडेट इन्होंने शॉर्ट लिस्टेड किए हैं और कितने गुना शॉर्ट लिस्टेड नहीं किए हैं। उस बेस पर एग्ज़ामिनेशन कितने दिन चलेगा ये आपको अभी आने वाले नोटिस में पता चलेगा।
अगर मैं पैट के percentile की बात करता हूँ तो जो कैंडिडेट नॉट क्वालिफाइड है इसके अंदर वो एससी कैटेगरी का कैंडिडेट है और उसके जो percentile थे वो 50 percentile थे, तो इस वजह से उसको नॉट क्वालिफाइड, नॉट एलिजिबल दिया गया है। और जो कैंडिडेट का मैंने आपको क्वालिफाइड दिखाया है यानी कि एलिजिबल है वो कैंडिडेट, तो उसके लगभग 82 percentile थे एससी के अंदर, तो उसको percentile के बेस पर एलिजिबल दिखाया है। अगर मैं बात करता हूं कि कट ऑफ के बारे में, हेलो फ्रेंड्स, तो ये ऑफिशियल नोटिस है, ये आप देख सकते हैं इसके अंदर क्या कट ऑफ गई है और कितने गुना कैंडिडेट को इन्होंने क्वालिफाई किया है। तो आठ हज़ार पिचासी जो हैं इनकी टोटल पोस्ट थी और इसके लिए इन्होंने विज्ञापन सापेक्ष कुल इतने अभ्यर्थियों को तेरह लाख नब्बे हज़ार तीन सौ पाँच कैंडिडेट्स को जो है इन्होंने सबमिट किए थे, यानी कि तेरह लाख नब्बे हज़ार कैंडिडेटों ने जो है एप्लीकेशन डाला था lekhpal के लिए। अब इन्होंने कितने को शॉर्ट लिस्टेड किया है, तो इन्होंने पंद्रह गुना कैंडिडेट को ये लिखा हुआ है स्कोर के आधार पर, जो इनका नॉर्मलाइज स्कोर है उसके आधार पर पंद्रह गुना अंतिम कट ऑफ प्राप्त करने वाले सभी अभ्यर्थियों को सम्मिलित किया गया है। तो इसके अंदर कितने आ जाते हैं, तो आप इसके अंदर देख सकते हैं कि दो लाख सैंतालीस हज़ार छः सौ सड़सठ बच्चे जो हैं वो इसके अंदर शॉर्ट लिस्टेड किए गए हैं। और अब मैं बात करता हूं कि इसकी कट ऑफ क्या गई है और इसके अंदर फीस वगैरह क्या है, वो मैं आपको सब कुछ बता दूंगा। आप पहले देख लीजिए कट ऑफ के बारे में। पहले फ़ीस देखते हैं। तो फ़ीस इसके अंदर लिखा हुआ है जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं वो अगर जनरल हैं और ओबीसी हैं तो वो दो सौ रुपये पेड करेंगे, और अगर एससी एसटी हैं तो वो अस्सी रुपये जमा करेंगे, तभी आपका एडमिट कार्ड जो है वो आ पाएगा। कट ऑफ के बारे में अगर मैं बात करता हूँ तो कट ऑफ ये आप देख सकते हैं, ये नॉर्मलाइज्ड स्कोर के मार्क्स पर इन्होंने जो है शॉर्ट लिस्टेड किया है। यूआर के लिए आप देख सकते हैं कि 62.96 और एससी के लिए आप देख सकते हैं 61.80 और अनुसूचित जाति के लिए आप देख सकते हैं एसटी के लिए 44.75, ओबीसी के लिए 62.96 और ईडब्ल्यूएस के लिए और यूआर के लिए और ओबीसी के लिए सेम आपकी कट ऑफ जो है वो गई है। और जो आरक्षण वाले हैं, विकलांग वगैरह वाले हैं, वो अपनी कट ऑफ देख सकते हैं। टेलीग्राम चैनल पर मैं इसका पीडीएफ अपलोड कर दूंगा, वहां से भी चेक कर सकते हैं।
इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पेमेंट आपको कब तक करनी है, कहाँ करनी है, कैसे करनी है, उसके लिए मैं एक वीडियो बना दूंगा, आप परेशान ना हो। तब पेमेंट का लिंक खुलेगा तब मैं उसके पर वीडियो बना दूंगा। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।